। Hey friends, आज में आपको बताने वाले हूँ ऐसी तीन एक्सराइस जो आपको help करेंगी आपकी stemब को flatten करने में आपकी बेली को shape में ले के आने में और 1st exercise is Reverse Crunchies では what is your core muscles strength and is must stay in a flexible muscles and you are still under flexibility करना है आगे की तरफ फोर्वर्ड किजिये एंड बैक अब हम करते हैं अपनी सेकंड एक्सराइज विच इस हील टच उसके लिए आपको सीधे लेट जाना है अपने पैरों को थोड़े उपर लेके आना है और इने खोल लेना है आप अपने दोनों हाथों से अपनी हील्स को टच करेंगे अबर नेक्स्ट एक्सराइज इस सिंगल लैग जेक नाइफ इस एक्सराइज के लिए आप अपने दोनों हाथों को पीछे लेके जाएंगे अपनी सिंगल लैग को अपने दोनों हाथों से टच करेंगे अपने देल को अपने लैग को अपने दोनों हाथ लैगे अपने दोना है च्छल करेंगे इस आप खित्तों लैगे प्वेगे जाज करेंगे लैग करेंगे तो फ्रेंड्स जैसे कि आपने देखा ये तीनों ही एक्सेसाइज बहुत जादा इजी हैं इन्हें करने के बाद आपकी बेली एकदम शेप में आ जाएगी और आपका स्टमक एकदम फ्लेटन हो जाएगा इन तीनों ही एक्सेसाइज के आपको 15 रैप और फॉर सेट्स करने ह जैसे जैसे आपको टाइम होता जाए वैसे वैसे आप अपने सेट्स और अपना टाइम बढ़ाते जाएए आप तेखेंगे 15 दिनों में आपको इतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा इन एक्सेसाइज का तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए ब प्रेंड्स